नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है TV27NEWS पर। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य श्रेय शास्त्री जी, जो आपको बताएंगे गुरु गाइडेंस में कि आज के नक्षत्र क्या है और किस नक्षत्र का क्या प्रभाव आपके जीवन में पड़ता है। हमने कल बात की थी सूर्य नक्षत्र की और आज बात करेंगे चंद्र नक्षत्र की। तो चंद्र नक्षत्र आपके ग्रह पर क्या, आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालता है, अगर आपकी कुंडली में सही जगह पर नहीं है तो उसके क्या लाभ होते हैं, क्या हानि होते हैं, सब बताएंगे। सारे सवालों का जवाब आचार्य जी आपको देंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है TV27NEWS पर।
TV27 सभी दर्शकों को हमारा जय श्री राम।
हम्म।
और जैसा कि आज चंद्रमा के बारे में बात किया जा रहा है, और आप जब भी चंद्रमा कहते हैं तो कितना मतलब जो है क्या फीलिंग होता है व्यक्ति के दिमाग में, चंद्रमा यानी माँ।
हम्म। हम्म, हम्म।
चंद्रमा क्या है? माँ है।
हम्म।
और जब भी माँ शब्द आता है ना किसी के जीवन में आए, वो कोई राजा हो, रंक हो, फकीर हो, कुछ भी हो, सन्यासी हो, योगी हो, जब भी माँ का बात आता है तो वो व्यक्ति कितना नॉर्मल हो जाता है, किस तरीके से होता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उनको कहा गया चंद्रमा।
हम्म।
लेकिन एक चीज ध्यान रखना हमेशा कि चंद्रमा जो है वो पंद्रह दिन के लिए तो बहुत बढ़िया होता है, जिस जब हम कहते हैं उदया तिथि, और जब हम कहते हैं कृष्ण पक्ष, कृष्ण पक्ष में पाप कला में व्यतीत हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे पहला नंबर चंद्रमा का कार्य तत्व क्या है?
जी।
हर ग्रहों का अपना अपना कार्य है, तो चंद्रमा का कार्य तत्व क्या है?
हम्म। हम्म।
चंद्रमा का जो कार्य तत्व है वो हमारे मन का कारक है। चंद्रमा, चंद्रमा हमारे मन का, आप करोड़पति हो, आप बहुत पैसे वाले हो, आपके घर में सोने का पलंग हो रावण की तरह, लेकिन अगर आपका मन शांत नहीं है तो आपके लिए सब बेकार है, क्योंकि मन का कारक चंद्रमा है।
जी। हम्म। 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 जी।
इसलिए कुंडली में दो ग्रह की युक्ति जो होती है, दो ग्रह जो होते हैं, इनको बहुत बढ़िया होना चाहिए, बहुत अच्छा।
हम्म। हम्म।
एक तो चंद्रमा और दूसरा राहु।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर ये ग्रह ठीक नहीं है तो मानव जीवन बहुत बेकार होता है।
हम्म।
तो चंद्रमा क्या है?
हम्म। हम्म।
चंद्रमा मन का कारक है।
जी।
अगर चंद्रमा शनि के साथ आ गया तो ऐसा व्यक्ति हमेशा चिंतन करता रहता है, हमेशा सोचता रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर चंद्रमा राहु के साथ आ जाए तो ऐसा व्यक्ति जो होता है कंफ्यूज होता है, क्या करूं, क्या ना करूं, कैसे करूं, कहां करूं, ये करूं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जैसा कि ये युक्ति है।
जी।
अब इस युक्ति के बारे में बात में बात करेंगे कि चंद्रमा शनि की युक्ति क्या है और राहु और चंद्रमा का युक्ति क्या है।
जी। जी।
तो चंद्रमा जब भी पीड़ित होता है व्यक्ति के अंदर तो सर्वप्रथम क्या होता है, वो व्यक्ति पूरी बात करेगा और लास्ट में कहेगा पता नहीं यार क्या है, मतलब कभी भी नहीं कर, पूरी बातें नहीं कर सकता वो हमेशा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
चंद्रमा जो होता है वो व्यक्ति को शीतलता प्रदान करता है, शीतलता प्रदान करने का काम करता है।
हम्म।
लेकिन कोई भी स्त्री चंद्रमा कब बनती है?
जी।
शादी के बाद जब उसे पुत्र अथवा पुत्री प्राप्त हो जाती है तब वो चंद्रमा बनती है, यानी तब वो माँ बनती है, तब उसका स्वरूप बदल जाता है।
हम्म। जी।
इसलिए महर्षि पराशर जी ने कहा है कि जिसका चंद्रमा जितना पीड़ित होगा वो दुनिया में उतना बड़ा काम करेगा, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और जब उसका मन पीड़ित होगा तो वो कहेगा मुझे एकांत छोड़ दो थोड़ी देर के लिए, तो वो कुछ ना कुछ नए नए थॉट्स सोचना शुरू कर देगा और वो कुछ ना कुछ बढ़िया करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
चंद्रमा किस चीज का कारक है?
हम्म।
चंद्रमा जल तत्व का कारक है, इसलिए जो उसके देवता यानी भगवान जो उसके हैं, जिनको वो कहा जाता है, उसको कहा जाता है वरुण।
हम्म। जी।
जब हम कलश की स्थापना करते हैं तो हम उस कलश में किसको स्थापित करते हैं? वरुण देव को, क्योंकि वरुण देव जल है।
जी। हम्म।
अब जिसका चंद्रमा जितना पीड़ित उतना बड़ा काम, क्योंकि चंद्रमा मन है, जितना पीड़ित होगा उतना बढ़िया वो करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कब करेगा? जब वह व्यक्ति जो है निगेटिव नहीं पॉजिटिव होगा तब।
जी।
अगर वो निगेटिव हो गया तो वो क्या होगा?
हम्म।
पाप ग्रह है चंद्रमा, पापी हो जाता है।
हम्म। हम्म।
अनैतिकता का सबसे बड़ा कारण जो अगर कोई ग्रह है तो वो क्या है?
हम्म।
चंद्रमा है।
हम्म।
क्योंकि जो भी चीजें तुम्हारे मन में अच्छी और बुरी चीजों की जो उत्पत्ति होती है वो तुम्हारे मन में पहले होती है, उसके बाद तुम उसको काम करते, उस पर काम करते हो।
हम्म। जी।
तो इसलिए मन का कारक चंद्रमा।
हम्म।
अगर आपका चंद्रमा कहीं पीड़ित हुआ तो आपको ले डूबेगा, इसलिए चंद्रमा को पीड़ित नहीं रखना है।
हम्म। जी। हम्म।
अब चंद्रमा है किस तत्व का कारक? जल तत्व का कारक।
हम्म।
अब ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए?
जी।
सबसे पहला नंबर, ऐसे व्यक्ति को जल के किनारे रहना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा क्या है?
हम्म। हम्म।
जल।
हम्म।
और जब तुम जल के किनारे रहोगे, जैसे कोई ऐसी नगरी हो जिसके आसपास समुद्र हो, या हरिद्वार है, या जैसे दिल्ली में जमुना जी हैं, तो इस तरीके के जब तुम जल के किनारे रहना शुरू कर दोगे या जल से तुम्हारा संबंध बन जाएगा, तो क्या होगा कि तुमको चंद्रमा पीड़ा देना बंद कर देगा।
हम्म। हम्म।
ऐसे में व्यक्ति को क्या करना चाहिए? वो क्या है कि जल, चंद्रमा जल का कारक तत्व का कारक है। तुम जितना जल का प्रयोग करोगे, जितना जल बहाओगे, उतना तुम्हारा चंद्रमा पीड़ित होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए कम से कम जल बहाना होता है।
हम्म।
अब चंद्रमा के अंदर सबसे बड़ी पावर क्या होती है?
हम्म।
चंद्रमा के अंदर सबसे बड़ी पावर जो होती है उसको हम कहते हैं कैचिंग पावर।
हम्म।
किसी चीज को कैच कर लेना, यह होता है चंद्रमा के अंदर।
जी।
क्योंकि आप किसी भी चीज को जो कैच करते हैं वो मन से करते हैं। अगर आपका मन किया तो आपके मन में वो बात आई, और अगर नहीं किया तो नहीं आया।
हम्म। हम्म।
इसलिए चंद्रमा कैचिंग पावर है।
हम्म।
जिस व्यक्ति का, जिस बालक का कैचिंग पावर खराब हो जाए, उसे क्या करना है?
हम्म। हम्म।
एक चांदी का पात्र लेना है और उस चांदी के पात्र में जल भर के रखना है, और तुम किसी की भी पूजा करो, हनुमान जी की करो, शिव जी की करो, किसी की भी पूजा करो, और पूजा करने के बाद क्या करना है, जब आपका पूजा समाप्त हो तो आप उस जल को पी जाओ।
हम्म।
अगर आप उसको चल को पी जाओगे तो क्या होगा, आपका कैचिंग पावर मजबूत हो जाएगा।
जी।
अब इसके बाद आता है दूसरा चीज कि चंद्रमा क्या है। चंद्रमा हमारा फूड है जो हम खाते हैं, चंद्रमा है।
हम्म।
जिसका चंद्रमा पीड़ित हो, एक रेमेडी करके देख लेना, जीवन बदल जाएगा आपका।
हम्म।
क्या करना है, शुद्ध सात्विक भोजन शुरू कर दो।
हम्म।
लहसुन और प्याज आप पंद्रह दिन एक महीने के लिए छोड़ करके देखो, और तला भुना चीजें छोड़ करके देखो, उसके बाद देखो पंद्रह दिन के अंदर आपके मन में क्या आया, आपका सारे थॉट्स बदल जाएंगे, सारा सोच आपकी बदल जाएगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो चंद्रमा किसका कारक है? चंद्रमा है खान पान का कारक।
हम्म।
अगर चंद्रमा शनि के साथ आ गया तो ऐसे लोगों को फूड पॉइजनिंग होने की बहुत बड़ी संभावना बन जाती है।
जी। जी।
वैसे चंद्रमा और शनि का जो युक्ति होता है बहुत बड़ी युक्ति माना गया, क्योंकि चंद्रमा मन है और शनि कर्म है।
हम्म।
ऐसा व्यक्ति जो भी कर्म करता है वो मन से करता है, दिखावे में नहीं करता, मन से करता है।
हम्म।
इसलिए चंद्रमा फूड का सबसे बड़ा कारक है।
हम्म।
जब भी कोई व्यक्ति का चंद्रमा बहुत सही होगा, क्योंकि जिसका चंद्रमा खराब होगा वो क्या करता है, कटोरी में सब्जी और हाथ में रोटी पकड़ के भोजन कर लेगा।
हम्म।
लेकिन जिसका चंद्रमा सही होगा, बढ़िया चंद्रमा होगा, वो क्या करेगा, हमेशा थाली को सजाकर ही भोजन करेगा, बिना थाली को सजाए भोजन नहीं करेगा। उसमें मिर्च भी चाहिए, प्याज भी चाहिए, लहसुन भी चाहिए, मतलब जो भी है सलाद इत्यादि सब कुछ चाहिए, बढ़िया सजाया हुआ भोजन चाहिए। ये कौन खिलाता है? चंद्रमा। क्योंकि आप जो भोजन करते हैं वो मन से करते हैं, आप भूख से नहीं करते। कई बार आप ऐसे रास्ते में जा रहे हैं, किसी आप होटल में जाते हैं और आपने देखा वहां ठीक नहीं है, आपका मन कहेगा नहीं नहीं यहाँ भोजन नहीं करना, तो आप वहां नहीं करते, मन से करते। आपका मन किया मुझे ये भोजन करना है तो आप वो भोजन करोगे। जिस व्यक्ति के कुंडली में चंद्रमा और राहु बैठा होगा वो व्यक्ति कौन सा भोजन करेगा? इंडियन भोजन कभी नहीं करेगा। वो व्यक्ति हमेशा क्या करेगा, बाहर का चाउमीन चाहिए, ये चाहिए, बर्गर चाहिए, पिज्जा चाहिए, ऐसा भोजन वो करता है। क्यों? क्योंकि राहु जो होता है वो हिंदुस्तान, ये मतलब अपने देश का ग्रह नहीं है, ये विदेशी ग्रह है। तो उसका फूड कौन सा चाहिए? विदेशी, उसको खाना चाहिए विदेशी। इसलिए ऐसे व्यक्ति को अच्छा भोजन करना चाहिए।
क्या जैसे कि आपने बताया कि अगर व्यक्ति का चंद्रमा ठीक नहीं है तो वो बाहर का खाना खाएगा और एक तरीके से जिस हिसाब से खाना खाना चाहिए, थाली लगा के, प्लेट लगा के, वो नहीं खाता। क्या इससे भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर अब मान लो कि मैं बाहर का खाना खाना ज़्यादा पसंद करूं या फिर खाने का तरीका हमारा सही नहीं हो, क्या इससे मैं अंदाज़ा लगा सकती हूँ कि मेरा चंद्रमा ठीक नहीं है, चंद्र ग्रह जो है वो ठीक नहीं है?
जैसा कि मैंने आपको एक सवाल का, मैंने आपको शुरू में बताया कि हर ग्रहों का कार्य तत्व होता है।
हम्म। जी।
आपको ज्योतिष में सबसे बड़ी चीज क्या होती है कि आपको, आपको सबसे पहले नंबर ग्रहों के तत्व को समझना होगा और दूसरा नंबर आपको किसी की पढ़ी पढ़ाई रेमेडी नहीं देना होता है, आपको आपके ग्रह आपको रेमेडी बताएंगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
हमने कहा जो ग्रह मारता है वही बचाता है, जो पिता आपको मारेगा वही आपको बचाएगा भी, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म।
तो इसी तरीके से जो होता है ये चंद्रमा का सबसे पहला नंबर, आप किसी के व्यक्ति के कार्य तत्व को समझो कि उसका कार्य तत्व क्या है, तो आपको पता चल जाएगा कि ये किस ग्रह का प्रभावी प्रभाव इसके शरीर पे है।
हम्म। जी। जी। हम्म।
अगर वो व्यक्ति विदेशी फूड खाता है तो चंद्रमा राहु के साथ बैठा है, मानसिक पीड़ित है वो, इसलिए वो सही समय पर उठता नहीं है, उसकी नींद पूरी नहीं होती, उसका सोने का समय नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि चंद्रमा क्या है, चंद्रमा नींद का भी बहुत बड़ा कारक है।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि आप जो नींद लेते हैं वो किससे लेते हैं, वो भी तो मन से ही लेते हैं कि आपका मन किया, आप कहते नहीं यार मेरा मन कर रहा है सोने का, तो आप सो जाते हो, यार मेरा मन कर रहा है खाने का, तो आप खाना खाने लग जाते हो।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो क्या है, मन ही तो है ना। तो चंद्रमा मन का कारक है। तो जब चंद्रमा मन का कारक है, अगर आपका चंद्रमा गलत होगा तो दिक्कत पैदा करेगा।
जी। हम्म।
और चंद्रमा गलत कहां से होता है?
जी।
सबसे पहला नंबर, कोई भी ग्रह कहां से गलत होता है?
हम्म।
मैंने अपने कार्यक्रम में बताया कि जितने ये ग्रह बैठे हैं ये हमारा परिवार है, ये हमारे परिवार के कोई ना कोई सदस्य हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अगर हमने अपने परिवार के सदस्य किसी से भी बेमनस्ता कर लिया, वो ग्रह तुम्हारा खराब हो गया।
हम्म।
जैसे कि आप अपने माँ का कहा नहीं मानते, माँ का आज्ञा का पालन नहीं करते हैं और माँ को छोटी-छोटी बातों पे आप चुप रहो, ऐसे शब्द कहते हैं।
जी। हम्म। जी।
और सबसे बड़ी चीज यह है कि माँ के हाथ का बनाया हुआ भोजन अगर आप नहीं करते तो आपका चंद्रमा खराब हो गया।
जी। हम्म।
और जिसका चंद्रमा खराब होता है वो क्या करता है, सबसे पहला नंबर वो खुद इरिटेट रहता है और दूसरों को भी करता है।
जी।
तरह तरह के सवाल पूछेगा, एक ही सवाल एक ही क्वेश्चन को वो इतने बार पूछेगा कि तुम इरिटेट होकर के कहोगे भाई मुझे नहीं पता, मुझे माफ कर दे, किसी और से जाके पूछ।
हम्म। हम्म।
ये क्यों होता है?
हम्म।
ये चंद्रमा के कारण होता है। क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है, इसलिए तुमको कोई भी सामान, कोई भी विश्व का सबसे बड़ा ऐश्वर्य तुमको मिल जाए, लेकिन तुम्हारा चंद्रमा पीड़ित है तो, तो सबसे पहला नंबर ऐसे व्यक्ति को नदी के किनारे या उसे जो है समुद्र के किनारे जरूर रहना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
महीने में एक आध बार जल के किनारे जरूर जाए।
हम्म। हम्म, ठीक है। अगर आपने बताया कि अगर चंद्रमा पीड़ित है तो उस व्यक्ति को जल के किनारे रहना चाहिए या फिर नहीं हमेशा रह सकता तो एक, एक आध बार जरूर जाए। अगर ये भी नहीं हो सकता तो क्या कोई ऐसा मंत्र है जो कि चंद्रमा को प्रसन्न किया जा सके? और मंत्र का अगर है भी तो कितनी बार जाप करें और कितनी बार उच्चारण करना चाहिए ताकि उससे, अ, चंद्रमा को प्रसन्न किया जा सके और उनको अपने ठीक जगह पर लाया जा सके?
अब जी जी जी। अब देखिए, सबसे पहला नंबर, अगर चंद्रमा आपका एक नंबर, पांच नंबर और नौ नंबर में अगर बैठा है और वहां किसी भी प्रकार से पीड़ित है, तो आपको क्या करना चाहिए?
जी। जी। हम्म। जी।
आपको सर्वप्रथम क्या करना चाहिए कि चंद्रमा के मंत्रों का जाप करना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि ये रेमेडी जो होती है ना, मैंने क्या बोला, रेमेडी बनाना पड़ता है, क्योंकि एक पांच नौ ये कौन सा घर है?
हम्म। हम्म।
विष्णु स्थान कहा जाता है।
जी।
एक नंबर तुम्हारा लग्न है, पांच नंबर तुम्हारा कर्म है पूर्व संचित, और दस नौ नंबर आपका भाग्य है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर यहां चंद्रमा बैठ जाता है तो कहीं ना कहीं आप में गड़बड़ है।
जी।
इसलिए क्या है, एकांकित होकर के और चंद्रमा के मंत्र का जाप करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर आपका चंद्रमा तीन नंबर घर में बैठा है, छह नंबर घर में बैठा है या ग्यारह नंबर घर में बैठा है, तो आपको क्या करना चाहिए?
जी। हम्म। हम्म।
आपको मून स्टोन कनिष्का उंगली में चांदी में बनाकर धारण करना चाहिए।
हम्म।
ठीक है। अगर वही चंद्रमा आपका चतुर्थ भाव में बैठा हो, आपका चंद्रमा अष्टम भाव में बैठा हो, आपका चंद्रमा बारहवें भाव में बैठा हो, तो ये क्या हुआ?
हम्म। हम्म। जी।
मोक्ष त्रिकोण योग बनाता है, यानी मोक्ष देता है।
हम्म। हम्म।
ऐसे चंद्रमा का दान करना चाहिए।
जी।
दान में क्या देना चाहिए? सफेद चीज, जैसे दूध का दान, दही का दान, चावल का दान, आटे का दान, सफेद वस्त्र का दान, पनीर का दान देना चाहिए।
हम्म। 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 जी।
अब जब आपने पनीर की बात आई तो मुझे एक चीज और याद आ गया कि ऐसे व्यक्ति को सोमवार, शुक्रवार और वीरवार को, बृहस्पतिवार के दिन, ये तीन दिन में उनको कभी भी पनीर को तलना नहीं चाहिए, यानी तेल में, नहीं तो वो दिक्कत पैदा करेगा आपको।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कभी भी शाम को जिस वस्तु का आप दान करें उस चीज को ग्रहण नहीं करना चाहिए। अब सपोज करो आप दूध दान कर रही हैं, तो क्या आप शाम को दूध नहीं ले सकते?
हम्म।
ले सकते हैं, लेकिन कैसे?
हम्म।
उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल करके या उसका कलर बदल करके अगर आप लेंगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए चंद्रमा का अलाइनमेंट, चंद्रमा की रेमेडी करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब मन पीड़ित होता है ना तो बहुत दिक्कत देता है, बहुत परेशानी पैदा करता है।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे चंद्रमा के बहुत सारे योग होते हैं।
हम्म।
आपका जो मन है वो चंद्रमा है, ये कई, जब राहु के साथ आएगा तो क्या फल देगा, जब शनि चंद्रमा आएगा तो क्या फल देगा, जब केतु चंद्रमा आएगा तो क्या फल देगा।
जी। हम्म। हम्म।
तो इस तरीके को आपको देखना है।
हम्म। हम्म।
और हमेशा जब भी आप देखो जितने बड़े-बड़े होटल हैं, रेस्टोरेंट हैं, और आप देख रहे हैं बहुत बढ़िया चल रहा है, और उनके यहाँ पर मतलब आपको वेटिंग में खड़ा रहना पड़ता है खाने के लिए।
जी। हम्म।
आप कभी भी उनकी कुंडली देखना, उनका चंद्रमा उच्च का बैठा होगा या उनका चंद्रमा बहुत बढ़िया बैठा होगा।
जी। हम्म।
दो चीजों का ध्यान रखना होता है बहुत जबरदस्त।
हम्म।
पहला नंबर, अगर आपका चंद्रमा पीड़ित है और आप रेस्टोरेंट से संबंधित काम करना चाहते हैं खाने पीने का, तो दो चीजों का ध्यान देना।
हम्म। हम्म।
अगर चंद्रमा मंगल के साथ बैठा है तो इंडियन फूड, दाल चावल रोटी सब्जी पूरी सब्जी समोसे ये सब रखना।
हम्म। हम्म।
और अगर आपका चंद्रमा के साथ राहु है तो आपको विदेशी फूड अगर आप रखोगे आपका दुकान आपका रेस्टोरेंट बहुत बढ़िया चलेगा, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है, बहुत बढ़िया चलेगा।
हम्म। हम्म।
कहते हैं स्टार बलवान तो गधा पहलवान। अगर आपका स्टार बलवान है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। बस सिर्फ इतना है कि आपको चंद्रमा अगर पीड़ित है तो मैं ये कहूंगा जब तक उसका उपाय ना कर लो तब तक आपको रेस्टोरेंट से संबंधित या मतलब जो है चंद्रमा यानी ऐसा कोई प्रोडक्ट, मिल्क प्रोडक्ट से संबंधित कोई कार्य नहीं करना चाहिए। अगर इस तरीके का कोई कार्य करते हैं तो आपको बहुत दिक्कत पैदा होगा।
बिल्कुल आचार्य जी, और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, आपसे ये भी जानने की कोशिश करते हैं, जैसे कि आपने बताया कि क्या-क्या चीजें करना चाहिए ताकि चंद्रमा प्रसन्न हो, और ऐसे में अगर हम चंद्रमा की आराधना कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं और वो तमाम उपाय कर रहे हैं जिनसे चंद्रमा प्रसन्न हो सके, लेकिन किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए, क्या चीजें नहीं करनी चाहिए, ये भी जानने की कोशिश करेंगे आपसे।
सबसे पहला नंबर, जब भी चंद्रमा आपका पीड़ित है आपके अंदर निगेटिव थॉट्स नहीं आना चाहिए हमेशा पॉजिटिव रहो और ना खुद इरिटेट हो और ना किसी को करो, क्योंकि अगर तुम्हारा कैचिंग पावर ठीक नहीं है, जो आदमी समझा रहा है तीन बार से आपके समझ में नहीं आ रहा, तो आपका कैचिंग पावर बेकार है, क्योंकि आप उसके शब्दों को कैच कर रहे हो, ठीक है, आपके कान में नहीं कह रहा है वो, या आपको घोंट के पिला नहीं रहा है, आपका कैचिंग पावर ठीक नहीं है।
जी।
तो कैचिंग पावर को ठीक करने के लिए जब भी आप किसी से लाइन ऑनलाइन कभी भी पढ़ रहे हो तो आपको ऐसे बोतल जो मैंने कहा पानी का रखना चाहिए, और उसके बाद जब वो पढ़ाई समाप्त हो जाए तो उसे पी लेना चाहिए, पहला नंबर। दूसरा नंबर मैंने क्या कहा कि चंद्रमा का जो भगवान है यानी देवता है वो कौन है? वो वरुण है, जिनको हम जल का देवता कहते हैं, और चंद्रमा जल तत्व का कारक है। तो आपको सबसे पहला नंबर ऐसी रेमेडी जो आपके जीवन को बदल देगा, आपके मस्तिष्क को बदल देगा, आपका इरिटेट दूर भाग जाएगा, आपकी कैचिंग पावर बहुत पावरफुल हो जाएगा, ये रेमेडी करते ही। अब आप सोचो, एक दिन आपने देखा, मेडिकल साइंस कहती है कि अगर आपने 40 दिन तक किसी भी चीज का प्रयोग परमानेंट कर लिया तो आप उसके आदी हो जाएंगे। इस तरीके से कोई भी रेमेडी है वो 40 दिन से कम नहीं होता है। आपको करना क्या है, आपको ये करना है, कोई नहर हो, कोई नदी हो, कोई कुछ भी हो, उसमें आपको क्या करना है कि अमावस्या अथवा सोमवार के दिन आपको एक दूध की थैली लेना है और उसमें एक पिन मारो और पिन मार करके ऐसे कर दो, अब वो फुरफुर फुरफुर करके पतली धार में वो बहता जाएगा दूध। कहाँ जा रहा है? जल में। उसको कौन ले रहा है? वरुण। वरुण कौन है? चंद्रमा का भगवान, ठीक है। अब उसके पास जा रहा है, अब आप उसको देखते रहो। ऐसा आप जो हैं महीने में 4 सोमवार आता है और महीने में एक अमावस्या आता है। अगर ये आपने 5 दिन कर दिया तो आप देखना कि आपका सब कुछ बदला मिलेगा।
जी।
नहीं तो चंद्रमा शनि, चंद्रमा राहु ये आपको परेशान करेगा, साथ साथ में जो आपको जन्म देने वाली माता है उनको भी परेशान करेगा।
जी।
अब दूसरे पॉइंट, दूसरा क्या है, बहुत बढ़िया है। ऐसे में आप किसी न किसी माता की उपासना करो, क्योंकि चंद्रमा क्या है, माँ, और माँ का उपासना करो, वो चाहे माँ दुर्गा जी, माँ काली जी, किसी की भी उपासना करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब आप उनका पूजा करोगे, उनके चालीसा का पाठ करोगे या उनके मंत्रों का जाप करोगे, तो ऑटोमेटिक आपका जो चंद्रमा है ना वो सही हो जाएगा। तो ये जो छोटे-छोटे उपाय हैं ये वैदिक और प्रमाणिक हैं, आप इनको देख लो, करके देखो। जैसे सपोज करो आपको आपका जान पहचान किसी बहुत बड़े अधिकारी से है, लेकिन उसका नंबर नहीं आपके पास, आपसे बात नहीं हो पाएगी, आप बार-बार सोचोगे कैसे करूं, लेकिन अगर उसका फोन नंबर है तो आप एक मिनट में बात कर लेंगे। तो इसी तरीके से अगर चंद्रमा का जो भगवान है, अगर आपको पता है और आप वो वस्तु उनको देने लगोगे तो वो आपको क्या करेगा, आपके साथ अच्छा करने लगेगा। क्योंकि इस संसार में कोई ऐसा ग्रह नहीं है, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है, कोई ऐसा देवता नहीं है जो भगवान का कहा ना माने, जो उसका इष्ट है। तो चंद्रमा का इष्ट कौन है? वरुण देव।
वरुण।
वरुण देव की पूजा करो, यानी जल में दूध डालो, आपका चंद्रमा सही हो जाएगा।
बिल्कुल, और ऐसे वरुण देव को प्रसन्न कर सकते हैं तो चंद्रमा भी खुश होगा। और आचार्य जी, चर्चा को आगे बढ़ाएं और आपसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे दर्शक हैं वो जानना चाहते हैं कि आपने बताया जैसे कि अभी कि चंद्रमा मन का कारक है, और ऐसे में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ऑफिस जाते हैं उनका मन नहीं लगता, काम में मन नहीं लगता, ऑफिस जाने में मन नहीं लगता, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, लेकिन पढ़ने में भी मन नहीं लगता। उन लोगों को क्या करना चाहिए? क्या उनका, उन पर भी चंद्रमा का प्रभाव है जिस वजह से उनका किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है, चाहे फिर वो उनकी जॉब हो या फिर उनकी पढ़ाई हो?
देखिए, मैंने कहा नहीं कि चंद्रमा एक ऐसा ग्रह है कि वो कहीं भी तुमको संतुष्टि से बैठने ही नहीं देगा।
जी।
अगर चंद्रमा खराब है, किसी भी दिक्कत में है, तो आपका कहीं मन नहीं लगेगा। आपने बहुत पहले, आज के 50 साल पहले की जो व्यक्तियों को आपने फोटो देखा होगा तो उनको जरूर देखा होगा कि वो आधा किलो चांदी धारण करते थे। वो पैरों में भी पहने रहते थे, पैरों में, पैरों में होता था, उनके बाजुओं में भी यहाँ होता था। वैसे कहा गया कि नाभि से ऊपर सोना और नाभि से नीचे चांदी, क्योंकि इनके दोनों के अंदर रोग प्रतिकारक शक्ति है, ये तुम्हारे उसको करेगा। अगर इस तरीके का कहीं व्यक्ति का है और उनका मन कहीं नहीं लगता, तो सबसे पहला नंबर उनको चांदी के पात्र में, जैसे शाम को चांदी के पात्र में कोई लोटा ले लिया, उसमें पानी रख दिया, अब वो रात भर रखा है, सुबह सुबह आपको मैंने कहा नहीं कि उसको पूजा स्थान पर रख करके आप किसी भी की पूजा करो, क्योंकि आप जानते हो क्या है, शिक्षा का कारक कौन सा ग्रह है? शिक्षा का कारक गुरु बृहस्पति नहीं है। शिक्षा का कारक जो, क्योंकि आप गुरु से ज्ञान नहीं लेती हैं, आप अपने दिमाग से लेती हैं, और दिमाग का कारक कौन है? बुध है। तो आपका बुध अगर सही है तो आपका शिक्षा बढ़िया होगा। तो क्या करना है कि जिस व्यक्ति का शिक्षा खराब है उसे क्या करना है, अपने वहां पे रख करके भगवान विष्णु की पूजा करें, और पूजा करने के बाद या राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, कुछ करें, और उसके बाद उस जल को पी ले। कुछ ही दिन के बाद देखना बहुत बढ़िया हो गया।
अगर ये नहीं कर सकते, दिक्कत है, तो उनको कम से कम 25-50 ग्राम की चांदी की चैन उनको हमेशा अपने गले में धारण करके रखना चाहिए। वो भी शीतलता प्रदान करता है और चंद्रमा की रेमेडी है, क्योंकि हर ग्रह का तीन चीजें हैं, मंत्र है, मणि है, औषधि है और उनका धातु है। ठीक है, अगर आप मंत्र जाप करो, नहीं कर सकते तो आप मणि धारण करो, अगर मणि नहीं कर सकते तो उसका औषधि यानी उसका जो है जड़ धारण करो। अगर ये नहीं कर सकते तो आप उनकी धातु को करो। जैसे लोग कहते हैं सूर्य के लिए तांबा की अंगूठी, मंग चंद्रमा के लिए जो है चांदी का छल्ला या चांदी की चैन, बुध के लिए बताया गया है कि पंच धातु या पन्ना, इस तरीके से इनका सबका ये कारक है कि आपको क्या पहनना है, किस तरीके से करना है। तो अगर किसी भी विद्यार्थी का मन नहीं लगता, उनको ये दिक्कत आती है, तो उनको कैचिंग पावर अगर मजबूत करना है तो चांदी का पात्र रख करके सुबह शाम को पानी रखें और सुबह सुबह उठ करके उस पानी को पूजा स्थान पर रख करके और आप किसी का भी पाठ करके कोई भी मंत्र जप करके उस पानी को पी जाओ, आपका कैचिंग पावर मजबूत हो जाएगा, आपका मन लगने लगेगा। फिर सुबह उठा के रख दो, फिर शाम को ऐसे कर लो, आपका सही हो जाएगा।
जी बिल्कुल। अगर बात करें इस महीने की तो इस महीने चंद्र ग्रहण किस राशि के लिए लाभदायक है और किस राशि के लिए परेशानियों का कारण बन सकता है?
सबसे पहला नंबर तो यह है कि जो चीज हमारे देश में दिखाई नहीं पड़ेगा, जिसका कोई इफेक्ट हमारे देश में नहीं है, तो उसका फर्क, उसका दिक्कत भी यहाँ नहीं आएगा। अब गणितज्ञ लोग बैठे हैं, गणित लगा लगा करके वो कुछ भी लगा सकते हैं, क्योंकि वहां यहाँ पर है ही नहीं। जब यहाँ पर नहीं है, जैसे मैंने क्या बताया सूर्य के लिए कि अगर आपका मतलब जब हमारे यहाँ दिन होता है तो अमेरिका में रात होती है, और जब अमेरिका में रात होती तो हमारे यहाँ दिन होता है। तो इसलिए चंद्र ग्रहण का जो जो मतलब एक तरीके से वो पड़ेगा प्रभाव, वो हमारे देश पे नहीं है, इसलिए हमारे देश में अभी कोई चंद्र ग्रहण नहीं है और आगे भी सूर्य ग्रहण नहीं है। हमारे ख्याल से न, मतलब जो है ये अगस्त या सितंबर में जा करके 2025 में सूर्य ग्रहण पड़ेगा। वो सूर्य ग्रहण जो है मेरे देश में भी उसका प्रभाव पड़ेगा।
जी बिल्कुल। अभी आपने बोला था कि अगर किसी के जीवन में सूर्य ग्रहण सही नहीं चल रहा, उसके कुंडली में सही जगह नहीं बैठा, तो वो चांदी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करे। आचार्य जी, आपने अक्सर देखा होगा कि लोग अपने अंगूठे में ये चांदी का छल्ला पहनते हैं, इसका कितना लाभ होता है? क्या ये हर किसी को चांदी का छल्ला पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए?
सबसे पहला नंबर मैं आपको ये बताऊं कि ये चीज, ये सवाल ज्योतिषी से नहीं करना चाहिए, ये सवाल किसी वैद्य से करना चाहिए, वैद्य जो आपको दवाई देता है। सबसे पहला नंबर क्या है, एक रोग उभर के सामने आया जिसको हम कहते हैं माइग्रेन, उसको कहते हैं हम, जैसे कहा नहीं है कि इस पॉइंट को दबाने से शुगर तुम्हारा कम होता है यहां पर, इस इस पॉइंट को, तो यहां पर क्या होता है कि सबसे पहला नंबर जो यहां पर लोग छल्ला पहन के रखते हैं कि शुक्र को मजबूत करने के लिए, शुक्र दाल भात नहीं है कि आपने बनाया और खा लिया, शुक्र वो ग्रह है जिसके पास मृत संजीवनी विद्या है, जो जो पूरे ग्रहों में सबसे बलवान है।
हम्म। हम्म।
अगर शुक्र नहीं चाहेगा तो आपको लग्जरी जीवन नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो वो अंगूठे में जो छल्ला पहना जाता है वो क्यों पहना जाता है?
हम्म।
जिसको माइग्रेन से संबंधित बीमारी होता है, दाएं साइड में है तो आप दाएं हाथ में पहनो, अगर बाएं साइड में है तो आप बाएं हाथ में पहनो।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए ये छल्ला पहनाया जाता है।
हम्म।
ये छल्ला शुक्र के लिए नहीं है कि इसको पहन लेने से तुम्हारा शुक्र बढ़िया हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ऐसे हजारों लोग, करोड़ों लोग पहन करके घूम रहे हैं, उनका शुक्र जहां था वहीं है।
हम्म। हम्म।
शुक्र का तो सिर्फ एक ही उपाय है, क्योंकि शुक्र के आराध्य देव कौन है?
जी। हम्म।
महादेव। और महादेव का सबसे फेवरेट चीज क्या है, सबसे पसंदीदा चीज क्या है?
जी।
महा जो है एक तरीके से महामृत्युंजय।
हम्म।
अगर आपका शुक्र खराब है, आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करो, अपने आप सही हो जाएगा।
जी बिल्कुल। और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन जाने से पहले जानेंगे ऐसे टोटके के बारे में आचार्य जी से जो आपका जीवन बदल देगा। आचार्य जी, ऐसा टोटका बताइए जो लोगों के लाइफ में अगर बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है, उन्हें समझ नहीं आता कि वो क्या करें, मन नहीं लगता है कहीं भी जाने का हो, चाहे घर हो, ऑफिस हो या बाहर हो, नहीं लगता, परेशानियां इतनी ज़्यादा है कि सोचते रहते हैं कि आखिरकार ऐसा क्या किया जाए जो इन परेशानियों से निजात मिले।
सबसे पहला नंबर जो हमारा तीसरा घर होता है वो छोटे मोटे मूवमेंट का होता है, और जो हमारा अष्टम भाव होता है वो बड़े मूवमेंट का।
हम्म। जी।
यानी बड़े मूवमेंट का मतलब क्या होता है कि कम से कम लाख दो लाख किलोमीटर की यात्रा करना, वो बड़ा मूवमेंट हुआ।
हम्म। हम्म।
और सौ पचास हजार किलोमीटर तक की यात्रा करना वो तृतीय भाव होता है।
हम्म।
अब तृतीय भाव होता है जो यात्रा का कारक होता है वो चंद्रमा होता है।
हम्म।
क्यों होता है? क्योंकि चंद्रमा इतनी तेज मूवमेंट करता है कि वो ढाई घंटे में, मतलब ओ सॉरी ढाई दिन के अंदर एक घर को क्रॉस कर जाता है चंद्रमा।
जी। हम्म। हम्म।
अगर आपका चंद्रमा खराब है और चंद्रमा से संबंधित दिक्कत आ रहा है, आपका कहीं जाने का मन नहीं करता है, आपका पढ़ाई में मन नहीं, किसी भी वस्तु में मन ना लगना, तो उनको क्या करना चाहिए?
हम्म। हम्म।
बहुत सटीक रेमेडी, ऐसे लोगों को मूवमेंट करना चाहिए।
हम्म।
अब मूवमेंट कहाँ करना चाहिए? सुबेरे उठ करके कम से कम दो चार किलोमीटर पैदल चलो, वो मूवमेंट हो गया।
हम्म।
उसके बाद आपका चंद्रमा का अलाइनमेंट हो गया, आपका चंद्रमा सही हो गया।
हम्म। हम्म।
जय श्री राम।
जी बिल्कुल, अगर आपके वही कहीं भी मन नहीं लगता, आप घर से बाहर नहीं जाना चाहते, ऑफिस नहीं जाना चाहते, काम पर नहीं जाना चाहते, तो आपके लिए ये टोटका करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हमारे इस शो में गुरु गाइडेंस में आज के लिए इतना ही। कल हम जानेंगे सोम नक्षत्र के बारे में, और तब तक बने रहिए TV27NEWS के साथ।